दोस्तो आज हम बात करेंगे 2.0 मुवी के कुछ फैक्ट्स के बारे में दोस्तो यह मुवी रोबोट मुवी का सीक्वल है जो कि आये थी 1 अक्टमबर 2010 में और दोस्तो उसके इंगी सबसे जाता बजट की मुवी थी रोबोट और दोस्तो उसके बाद अगर हम बात करेंगे 2.0 मुवी जो आरई वो 450 करोर रुपिष की मुवी ए जोकि अगर हम बात करें बहाववळी तो देखा जाए तो दोनों मुवी का कम्बाइन भी हम निका लें तो उससे जादा बजट की है मुवी है इस मुवी को मुवी काफी जल्दी हमारे विचाने वाली है यह एक टॉलिवूड मुवी है जो कि एक साइंस विक्षन मुवी है और दोस्तों अगर इसकी बजट की बात करें तो 9 से सबसे ज्यादा non hollywood मुवी है जिसका बजट इतना ज्यादा है दोस्तों इसका जो वो दिया है एर रह्मान ने और इस मोवी के लीड डोल में है रजनी कान अक्ष्यकुमान एम इजेक्शन दोस्तों एस अंकर के जो मोवी आई है अभी तक जैसा अगर हम बात करें शिवाजी तब बॉस आई और रोबोर जैसे मोवी की दोस्तों यह मोवी काफी एंटरडेन ही दोस्तों इस मोवी में डॉक्टर रिजट का रोले वो इतना ज्यादा नेगेटिव है कि इस रोल को करने के लिए सब्सक्राइब आमेर खान कमल हासन और विग्रम से खागया था लेकिन उन्हें साफ तोर पर इस ऑफर को ठुकरा दिया और फिर इसके बाद प्रितिक रोश कि यह ओफर उन्हें सूटेबल नहीं था इसमें टाइम भुचादा लगता था मेकप के लिए तो दोस्तों इसके बाद एस अंकर ना यह ओफर दिया अक्षे गुमार को और उन्होंने इसे एक्सेप कर लिया तो कि उन्होंने इस ओफर को पॉजिटिव लिया इस आफर को क करने के लिए उन्हें बहुत मौटी रखम दी गई है जिसका प्राइज असी करोड रुपे एटी करोड रुपे दिये गए अक्षे गुमार को इस रोल को करने के लिए जो कि एक पूरी मुवी का प्रोटल बजट होता है दोस्तो इस मुवी के प्रोडियसर है सुबासकर अल्लही राजा ये मुवी कुछ-कुछ इंस्पायर है अगर हम मुवी के स्टोरी की बात करें तो इसमें डॉक्टर रिचर्ड जो की एक साइंटिस्ट है वोए अपने उपर एक खतनाक एक्सपेरिमेंट करते है और उसके उनके अंदर कुछ पावर से जाते है वो लोग को मानने लगते है और दोस्तो अगर मुवी का सस्पेंस हम बनाया रखना चाते है तो आप मुवी जाकर देखिए इस्टोरी के बारे में हम ज्यादा बात नहीं करते है दोस्तो ये पहली ऐसी मुवी है जो कि सीधे 3D में ही रिकॉर्ड की गई है इसके शूटिंग 3D में हुई है तबकि दोस्तो जितने भी अधर्स मुवी आई है जिसके हांटेड 3D या क्रेचर 3D और पदमावर ताइप की जो मुवी थी इनमें वर्चुली बाद में 3D एफ यहां पर अक्षे गुमार और रजनीकान दोनों स्टार्स के फैंस के लिए बहुत खुश खबरी वाली बात है और वो यह है कि अक्षे गुमार यहां पर 12 रोल करते वह नजराएंगे जबकि रजनीकान 5 रोल में आपको नजराएंगे दोस्तो इससे पहले ऐसा कभी नहीं करने के लिए 6 घंटे का टाइम लगता था यानि कि अगर दोस्तो मान लिजी सपोस 12 बज़े अगर शूटिंग चालू होना है तो अक्षे कुमार को सुबद 6 बज़े माँ पोश्चना पूरता था ताकि 6 घंटे वह मेंकप करवा सके दोस्तो इस शंकर ने इस मुवी में different function के लिए अलग-अलग technician team बुलाई है जो की बुलाई गई है पुरी दुनिया से एक्शिन के लिए अलग technician team है costume के लिए अलग technician team है और दोस्तो इस जो technician team में पूरे world से आई है जिनकी cost भी काफी ज़ादा है इस तरह से अगर देखा जाए तो मुवी का बजट तो साथ में बड़ा ही है लेकिन आपको वो बड़े टेकलोजी इसमें देखने को मिलेगी दोस्तो इस मुवी की जो शूटिंग हुई है वो हुई है मौरक को यूक्रेयन लौस अंजलेस और इंडिया में साथी दोस्तो जो मुवी को डबिंग करने के लिए टाइम लगा है वो काफी जादा है थ्री मांस का इसमें टाइम लगा है वो इसलिए लगा है क्योंकि दोस्तो ये मुवी होरी 15 लेंग्वजिस में रिलिज जो कि इंडियन हिस्ट्री में अभी तक नहीं हुआ है अगर हम बात करें बाहवली जिसे मूवी की जो की मैन बनी थी तेलोगो में तेलोगो तमिल और हिंदी में इसे रिलिज किया गया था लेकिन ये मूवी 15 लेंगोजिस में रिलिज हो रही है जिसमें तमिल तेलोगो हिंदी इंगलिश जापनिस और चाइनिस जैसे लेंगोजि किया गया है दोस्तों अगर हम बात करें इस मोवी के सेटलाइट राइट्स की जो की म्यूजिक के लिए है वो बिके है 110 करोड रुपे में जिसमें से हिंदी के सेटलाइट राइट्स की अगर बात करें तो वो 80 करोड रुपे के है जो की काफी जादा है अगर बाहुबली इस टेकनलोजी का यूज किया गया है जिसमें एस अंकर ने पूरे दुनिया से पूरी कंट्री से 16 टीम पूराई है जो की कर रही है इस मुवी में काम और उन्होंने चुरासिक पार्क टर्मिनल जैसी मुवी इसमें भी काम किया है दोस्तो इस movie में security purpose को ध्यान में रखते हुए जितने भी teams थी चाहे वो camera team हो, shooting की team हो, costume team हो या VFX team हो और उनके members किसी को भी mobile phone ले जाना set पर allowed नहीं था क्योंकि दोस्तो एक अक्षे गुमार का poster था जो कि तारिक से पहले ही किसी ने leak कर दिया था साथ में Amy Jackson के कुछ photos भी leak हो गया थे इस करण से पिल्कुल भी mobile phone ले जाना set पर allowed नहीं था दोस्तो इस movie का पहला वर्जिन जो कि आया था 2010 में robot के नाम से जिसमें lead role में थे एश्वर या रजनी कान तोल डैनी उस movie ने दो national award और तीन film fair award लिते है दोस्तो इस movie villain के लिए director के पहली पसंद थी अर्नौल्ड स्वाजनेगर पर उनकी cost डिमांड इतनी ज़्यादा थी कि वो afford करना काफे मुश्किल था और movie का budget पहले ही 450 करोड हो गया था तो इस तरह से यह offer फिर अक्षे कुमार को दिया गया और उन्होंने इसे accept कर लिया दोस्तो यह movie एशिया की second largest budget movie है जिसका budget है 450 करोड रुपीस साथ ही यह movie रिलिज होरी है एंडिया में 7000 screens पर साथ ही चाइना में रिलिज होरी है 10,000 screens पर झाल झाल झाल